पोखरा अंतराष्टिय बिमानेस्थल चार दसक अगी को पोखरेली को सपना एक बर्षमा पुरा हो दै बिक्रम समद 2004 मा बिमानेस्थल को काम सुरू भाय पसे उत्साहित पोखरेली को सपना छेटे बिपना मा परिड़त गरना पछिल समय कोरोना बेवधान बने राए पनी तेशका बावजोद आयो जना को काम भने निरंतर अगाडी बड़ी रहेको सा कोरोना संकरमण के कारण लागू गरियेको लामों बंदा बंदिमा समेत बिमानेस्थल को काम रोकिने अवस्था आये न तर काम मा भने केही असर परियो निर्धारित मीती बंदा छो मैना अगाबै राष्टिय गौरब को आयो जना पोखरा छेत्रिय अंतराष्टिय बिमान को निर्माण संपन्न न वहे पनी तो कि एको मिती वित्रय में संपन्न गर्ने गरी अहिले धमा धम काम भाई रहेको आयो जना आले जना आयेको छ ततकालीन संस्कृति परेटन तथा नागरिक उडेन मंत्री स्वर्गिय रविंद्र अधिकारिले बिका समितिको सभापति हो को निर्माण मा दिनुभाय को 2400 तथा योगदान लाई पोख्रेली जन्ताले समझिदे आयेका सन्थ बेबिन्न संस्था तथा ब्यक्तिको लामो समय को प्रेयास संगई पोख्रेली को सपनाले सार्थकता पाउन चार दसक बंदा बड़ी समय लागयो गयेको बर्षको समय वित्रे सकने गरी काम भाई रहेको पोखरा बिमान स्थल आयोजना का परिय जना परवंदक बिनेस मुनकर्मी ले पता उनुभायो करीब 22 अर्व रुपईया को लगानी मा निर्माणा धिन यस बिमान स्थल को हाल सम्मा दोई तिहाई काम सक्येगो सा आयोजना संपन्न हुना एक वर्ष बंदा कम समय बाकी रहांदा बाकी 33 पर्तिसत काम संपन्न गर्णुपरने चुना उति सा तरह आयोजना परमुख मुनकर्मी भने सिभिल तरफ का अधिकाम सकाम सक्येकाले फिनिसिंग का लागी समय न लागने पताउनों छा परेटकिया नगर का रुपमा परिचित रपस्ची मा परेटक को पहिलो रोजाईको गंतप्य पोखरालाई हवाई संपर्क का माध्यम बाठा बेश्चो का अन्ने सहर्चंग सिधा संपर्क काईम गरी ठाप परेटन परवदन का लागी बिमानिस्थल को सपना देखियेको जार दसक अगी नहीं हो तरह य अधिकरण गरने काम सुरुगरिये को थियो समेत चीन बाठा आउने तायारी मा रहे काले दोई सिफ्ट मा काम गरेरो भाय पने काम लाई तिवरता दी दैशा आयो जाना का बिभिन्न बावन मा जडान गरीने उपकरण ले आयो जाना को थप बेश देखी 25 परतिसत बाउत्तिक परगती ओगाटनेर जडान मा बड़ी समय खर्चीनु नपरने भाय कले समेत आयो जाना समय माई पुरा होने मा आयो जाना विश्वास्त शा आयो जाना पर्मोख मोनकरमे ले भन्न बायो बिशेस गरी उपकरण जडान रा भावन को फिनिस्सिंग को काम बांकी सा उपकरण आय सकेको सा पिसेस अग्या कामदार समेत आउना शुरू गरे काले अब काम को परगती ले तिब्रताली ने सा हामें तोक्येको समाय वीत्र स संपन्न गरने सों। संपन्न गरने सों। संपन्न गरने सों। संपन्न गरने सों। बिमान स्थल को काम सहज रूप मा अगे बड़ाऊन केही व्यवधान हटाऊन अजई बागी सौ। संपन्न गरने सों। आइका ओको माधदन्ड अनुसार बिमान उडां र अबतरड के सुरक्षियाखा लागी सों। डाडा 40 मिटर हारा आरिमा कटान गरनुपर्णे देखिये कुछ। डाडा बड़ी कटान गर्दा उडां र अबतरड बड़ी सुरक्षित हुने श। बैक्ति गत जमेन मा बैक्ति आफईले कटान शुरू गरे पनी सरकारी बन छेत्र कटान का लागी आयोजनाले अहीले बातब्रडी या परभाब मुल्यांकन EIA सुरू गरे गोश। र अबक्ति पंद्र दिन मा तेसलाई संपन्न गरेर परेटन मंत्रालाई बाट बन मंत्रालाई हुदई मंत्री परिशत बाट निड़े भये पछे डाडा कटान को काम सुरू हुने आयोजना पर्मुख मुनकर मेले जानकरी दिन वाय। वहाले बन्नुभयो आईका ओको माब्दन्ड अनुशार सुरक्ष्यागा लागी 40 मीटर डाडा कटान गरनु आवस्चेक सौ। येसका लागी हामिले EIA तयार गरेर मंत्रालाई मा पठाउं सौ। मंत्री परिश्द बाटा स्विकिर्थ हुनी बित्तिकाई कटान को काम सुरू हन्चा। बिमाने स्थलको उत्तर दक्षिन भायरा बन्ने नहर पनी समस्याका रूपमा देखियेको छ। हिउद मा सो नहर ले दुख नदीने भायपनी बर्शाय अम्मा नहर मा पानी भरीदा धावन मार्ग सम्मा आईपुक सौ। गएको असार मा तेही नहर का कारण धावन मार्ग को पुर्वी भाग बिजएपुर खोला तर्फ को तल्लो भाग मा केही छेती पुगे को थियो। सेती नहर एबम काहुँखोला सिंचाई यजना बाठा आउने बर्खे भल सहित नहर को पानी मिशिदा नहर ठुलो भायरा दुख देकाले यसलाई बेमान स्थलको परविश द्वार नजिक को राज मार्ग बाठा सिधे बिजएपुर खोला मा मिशाउने बेवस्था गर्न मुनकर्मी का अनुसार नहर को समस्या का संबंध मा मुख्य मंत्री समक्स्या पर्ति बेदन पेश गरिये कुशा। संथ 2021 जुलाई 10 मा निर्मार संपन्न गर्ने समय सिमा तोकिये कुशा। बेमाने स्थल संथ 2014 मे 22 मा नेपाल नागरिक उड़ेन प्राधिकरण र चाइना CAMC बेच निर्मार समझावता भायको थियो। संथ 2021 मार्च 21 मा नेपाल सरकार चिन सरकार बेच रेण समझावता भायको मा शोही वर्षक जुन पांच मा शरकार नागरिक उड़ेन प्राधिकरण बेच सवलियत रेण समझावता भायको हो। चिन को एकजिम पाइंक ले संथ 2017 को मे 21 मा रेण स्विक्रित रेकामा संथ 2018 फेबरवरी 25 मा नेपाल सरकार नागरिक उड़ेन प्राधिकरण र चिन या एकजिम पाइंक बेच बेमानस्थल निर्मार का लागी अर्थिक स्रोत को सुनिस्चित ता बैपसे निर्मार कारे आयोजना को लेंड साइट तर्फ 25 मीटर लाम दावन मार्ग, टैक्सी वे, आइसोलेटेड पार्किंग, राजमार्ग बाट टर्मिनल भवन समक को मुखे सडक तथा अन्ने पहुंच मार्ग, नौ एक्सेस रोड सिंचाई नाला पानी बाहर पठाउने आउटलेट तथा कल भड को काम सक्कियेगो सा, इसे गरी एरसाइड र भवन, तर्फ आन्तरिक तथा बाय टर्मिनल भवन, एटीसी टावर लगायत को 24 वट भवन, हैंगर लगायत को सिबिल समरचना र कंक्रीट समरचना को काम सक्किये र डेखुरेशन र फिनिसिंग बई रहेगो सा, अबन मा उपकरण जडान गरने काम ततकालाई शुरू गरिनेर विदेशी कामदार आय लगते आयो जनाले थप गती लीने सो, जडान कारे चाड़ उने भयकाले समेत आयो जनाको बहतिक परगती बढ़ने सो, गलाइड पाथ, इलेक्ट्रिक, मोटर, पोडिंग, ब्रीज लगायत का उपकरण तथा डेकुरेशन का सामागरी केही आयका सन्वने यही आउने चरण मैं छन। 32 मां पहिल पठक 3,100 रोपनी जमिन अधिकरण गरियेगु थियो, तेसपची बिग्रम सम्मद 2021 बहत्तर मां थ 521 मद्धे मां 5,75 रोपनी जमिन तथा 35 घर टहरा अधिकरण गरियो, आउटर पेरी फेरी रोड का लागी भनेर पून 59 रोपनी जमिन तथा 34 घर टहरा तेसर र जारी गर्दे बिमान अतरर गर्दा बिमान लाई नियंतरन गर्ने उपकरण गलाइड पाथ अप्रोच लाइट तथा मेट्रोलोजिकल राडार स्टेशन रा लगायत काप पुर्भाधार को लागी आउस्चेक 104 रोपनी मद्धे, सरकारी 14 रोपनी बाहेक, स्थानी अबास बनने गंड की पर्देश का मुख्य मंत्री पिर्थिवी सुब्बा गुरुम लेब बताऊनु भयो राष्टिय गवरवको आयोजनाको रूपमा रहेको बिमान स्थल लाई समय में संपन्न गराउनका लागी पर्देश सरकार का तर्फबाट आवस्चेक पहल भई रहेको वायाको बनाई छा बिमान स्थल मा नहर का कारण पर्ण सकने अप्ष्यारो को लागी पर्देश महतिक तथा पुर्भाधार विकास मंत्रालाय लगाये सरकार वाला हरु सहित को कारे दल गठन गरी सक्किये को र ये संबंदमा चाड़ैने निसकर्षोमा पुगिने वाले बताऊन भयो बिमान स्थल सहित का राष्टिय गवरुप का आयोजना संपन गर्णुमा इस्तानिय सरकार को समनुएर सरकारे मा पर्देश सरकार पर्ति बर्द रहेको लेक गर्दै मोख्यमंत्री गुरुंगले पोखरा बिमान स्थल निर्मार संगई अन्य आवस्षिक भौत्तिक पुर बिमान स्थल निर्मार संगई पोखरार आसपास का चेत्रमा बेवसायर ले बैंक बटर रेंड लियरो येस चेत्रमा रामरे लगानी गरेकेशन वहाले बन्द बायरुप मा यहांका सड़क पुर्भाधार लगायत को निर्मार लाई प्रार्त मिक्ताद निदै गंत अब्य देश्र उडान गरीने सहर का लागी स्वरकार ले आवस्चिक परक्रिया अवस्चुरू गर्द छो अहिलिको अंतरिक तथा बाय भाडा गर्भंदा सवली अत्मा उडान संचालन गरेर बिदेसी परेटक आकरसिप गर्णू पर्निमा वायाको जोड़ छो गंड़की पर्देश को राजधानी पोखरा अंतराष्टिव बिमान स्थल निर्मार संगई संचालन मा आईदे की विश्चो सामो पहुंच स्थापित होने छो बिमान स्थल ले यहां को परेटन खेलकूद सिच्चा स्थिय उद्योग बैवसाय लगाय का सेप्रमा शकरात्मक पर्भाब पार्ने तथा ये स्थेप्र को आर्थी को पारजनमा सोय भूगने विश्वास लिए गोशा झाल को आर्थी